नमस्कार, आप देख रहे हैं ek news 24 और मैं हूं मधुबाला आपके साथ। केंद्रीय मंत्री Chirag paswan को आखिर कौन नहीं जानता। आपको बता दें जिस तरीके से Chirag paswan इस बार जीत हासिल किए हैं और जितना भारत में उनका नाम जो खिल रहा है, यहाँ तक कि भारत के लोग काफी पसंद कर रहे हैं, लेकिन अपने ही संसदीय क्षेत्र यानी कि हम बात कर रहे हैं हाजीपुर के, हाजीपुर के लोग काफी विरोध जता रहे हैं Chirag paswan को लेकर। आखिर क्या कुछ मामले हैं हाजीपुर में जो आपके सामने आज विस्तार से हम लोग साझा करेंगे। हमारे साथ दो सहयोगी हैं, नंदन और विकास। तो चलिए एक एक करके जानकारी लेते हैं कि आखिर Chirag paswan को हाजीपुर में क्यों नहीं पसंद किया जा रहा है, आखिर क्यों विरोध किया जा रहा है। अ, विकास, जिस तरीके से Chirag paswan को हाजीपुर में नहीं पसंद किया जा रहा है, काफी विरोध किया जा रहा है, क्या लगता है?
देखिए, Chirag paswan को हाजीपुर में पसंद नहीं किया जा रहा है, तो हाजीपुर में उन्हें पसंद किया जा रहा था तभी जीते, जीत दर्ज किए।
बिल्कुल। हम्म।
लेकिन अब क्या कारण है कि उन, उन लोग जो है वहाँ के विरोध कर रहे हैं, अलग-अलग तरीके से विरोध कर रहे हैं और Chirag paswan के सामने बड़ी मांग रख रहे हैं।
हम्म। बिल्कुल।
जब से Chirag paswan हाजीपुर से सांसद बने, दो बार हाजीपुर पहुंचते हैं, दोनों बार भव्य रैली करते हैं, लेकिन रैली करने से समस्या हल नहीं होता है।
हम्म। नहीं होता है। हम्म।
आपको समस्या हल करना है, समस्या निदान करना है।
हम्म।
आपके पिताजी स्वर्गीय रामविलास पासवान जी हाजीपुर के लिए बेहतर काम किए, लेकिन कुछ ऐसे काम उनको करना चाहिए था जिससे हाजीपुर हमेशा डूब जाता है।
हम्म। बिल्कुल। हम्म। हम्म।
आपके पशुपति पारस जी चाचा हैं, वहाँ से सांसद रह चुके हैं, ठीक है, आप दोनों के बीच में खटास था, नहीं जमा, लेकिन उसका भुगतना हाजीपुर को क्यों पड़ेगा भाई?
हम्म। बिल्कुल। हम्म। क्यों पड़ेगा? बिल्कुल बिल्कुल।
काम तो हाजीपुर की जनता आपको अगर जिता रही है तो आपको काम करके देना चाहिए था।
हम्म।
अब Chirag paswan खुद हैं, पिताजी का पुण्यतिथि मनाने के लिए हाजीपुर पहुंचते हैं, जनसभा करने के लिए हाजीपुर पहुंचते हैं, लेकिन आम लोगों से जुड़ा हुआ समस्या के लिए कब पहुंचेंगे?
हम्म। बिल्कुल बिल्कुल। कब पहुंचेंगे?
जीतने के बाद कितने बार वहां जाकर लोगों से मिले हैं, इसकी तस्वीर कब निकलेगी?
हम्म। बिल्कुल।
आप एक दो, वही जो आपका चाचा ने गलती किया कि आप सेलेक्ट कर लिए कि हमको सिर्फ तीन चार घर में जाना है और तीन चार घर में जाकर हम सारा हाजीपुर का समस्या हल कर लेंगे, तो ऐसा नहीं होगा।
हम्म। हम्म। हल कर लेंगे, बिल्कुल। हम्म।
आपका चाचा अगर टिकट दे देती बीजेपी तो वो हार जाते।
हम्म।
हारने का कारण सिर्फ वो तीन चार घर था। और आप भी अगर अब वही करेंगे, सिर्फ तीन चार घर में जाएंगे और तीन चार घर से आप पूरा हाजीपुर का विकास कर लेंगे, तो ऐसा नहीं होगा।
हम्म। हम्म।
इसका खामियाजा आपको अगले चुनाव में मिल जाएगी।
नहीं होगा, बिल्कुल। हम्म, बिल्कुल बिल्कुल।
लेकिन जिस तरीके से इस वक्त हाजीपुर में विरोध हो रहा है Chirag paswan का, उस पर Chirag paswan को सोचना चाहिए, जमकर विरोध हो रहा है। और साथ साथ में Chirag paswan ही नहीं, तेजस्वी यादव का भी विरोध हो रहा है, क्योंकि दोनों ने हाजीपुर की जनता से वादा किया था कि हम विकास करेंगे, लेकिन विकास के नाम पर क्या किए तो हाजीपुर को खाई में गिरा के रखे हुए हैं।
हम्म। बिल्कुल बिल्कुल। हम्म। हम्म। बिल्कुल। हम्म।
और ऐसी खाई में कि अब वहाँ की सभापति और करीबन 20 साल से वहां के विधायक अवधेश सिंह सड़क पर उतर गए हैं, सभापति संगीता कुमारी भी सड़क पर दौड़ रही है, तो 20 साल से हाजीपुर के विधायक रहे अवधेश सिंह जो हैं वो भी सड़कों पर दौड़ रहे हैं, घुटने घुटने तक पैंट उठाकर दौड़ रहे हैं।
हम्म। बिल्कुल। सड़कों पर, बिल्कुल।
तो भाई वक्त रहते हुए आप क्यों नहीं निदान कर लेते हैं हाजीपुर का?
निदान कर लेते हैं, बिल्कुल विकास, बिल्कुल। नंदन आपके पास आते हैं, जिस तरीके से हाज, हाजीपुर में विरोध किया जा रहा है Chirag paswan को लेकर, आखिर क्या विरोध करने का वजह है?
देखिए, हम यहाँ बातों की शुरुआत करेंगे पशुपति पारस से। पशुपति पारस के हाथ में हाजीपुर की गद्दी आई थी।
हम्म।
हाँ, और हाजीपुर एक ऐसा जगह है जहाँ पर उन्हीं के भाई ने हाजीपुर को एक ऐसा जगह बनाया कि मतलब हाजीपुर को कोई सोच नहीं सकता था कि हाजीपुर इतना डेवलप करेगा, लेकिन रामविलास पासवान का बहुत बहुत शुक्रिया जो उन्होंने हाजीपुर को हाजीपुर बनाया और पूरे देश भर में हाजीपुर को का नाम जाने जा, जाना जाने लगा only because of Ramvilas Paswan.
हम्म। हम्म।
चलिए बात करते हैं पशुपति पारस। उन्हें एतराज़ था कि हमें टिकट क्यों नहीं मिला, उन्हें एतराज़ था कि हमें एनडीए के लोगों ने अनदेखा क्यों किया, निगलेक्ट क्यों किया, इग्नोर क्यों किया।
हम्म।
तो भैया इसी कारण से आपको निगलेक्ट किया गया था। अभी आप हाजीपुर की हालत देखिए, हाजीपुर की हालत जो है पाँच सालों में आपने क्या किया है सामने दिख रहा है ना। पाँच सालों में आपने जो भी कुछ किया है चार पाँच सालों में वो सामने दिख रहा है, ठीक है, माफ करिएगा, चार पाँच सालों में आपने जो भी किया सामने दिख रहा है। Chirag paswan की बात करते हैं तो भैया आप रैली करते हैं, आप यहाँ हाजीपुर में अपने पिताजी का जन्मदिवस मनाने आते हैं, उसके बाद इंटरेक्ट करते हैं तीन चार लोगों से, वीडियो वायरल होती है।
हम्म।
अब आप वीडियो मत बनवाइए, आप जाकर, आप वहाँ के सांसद हैं, वहाँ पर जाकर देखिए, निरीक्षण करिए कि कहाँ क्या हो रहा है।
हम्म। क्या, बिल्कुल बिल्कुल।
आप भले ही रैलियां निकलवाते हैं तो रैलियां निकलवाते हैं तो एक से दो जगह तो जाते नहीं होंगे भैया, आप पूरे हाजीपुर घूमते होंगे, तो क्या आपको नहीं दिखता होगा कि वहाँ पर क्या काम हमारे चाचा ने किया है।
हम्म। क्या हो रहा है, बिल्कुल।
आपके आपस में जैसा विकास जी ने कहा कि पशुपति और राम, ये पशुपति और चिराग के बीच में जो भी अनबन है उसका, उसका भुगतान भाई हाजीपुर की पब्लिक को क्यों करना पड़े?
हम्म। क्यों? हम्म।
आप दोनों के बीच जो भी दुश्मनी है वो हाजीपुर की जनता क्यों भुगते? उन्होंने तो आप पे भरोसा किया ना, भरोसा करके आपको जीत दिलाया, पहले पशुपति को जीत दिलाया, फिर चिराग को जीत दिलाया, लेकिन अभी भी वहां की हालत ऐसी है कि एक बारिश होती है तो देखिए हाजीपुर एक ऐसा जगह है जहां पर सबसे जल्दी बाढ़ आते हैं, क्योंकि वो, वो ये क्या कहते हैं, इस सटे
हम्म। हम्म।
गंगा नदी के किनारे है जी,
हुए, गंगा नदी के सटे हुए इलाका है वो, और वहां पर सबसे ज़्यादा ध्यान बरतने की ज़रूरत है बारिश के मानसून के मौसम में।
हम्म।
लेकिन वहां पर ऐसा आता है ना कि बारिश हुई, बाढ़ आया, सड़क बह गया, तो ये का है, क्या है भाई, क्या वहां पर डेवलपमेंट हो रहा है?
हम्म।
चलिए मानते हैं कि वहां पर पशुपति के हाथ में था हाजीपुर, ठीक है, क्या कुछ हुआ वहां पर? प्रधानमंत्री आते हैं, निरीक्षण के नाम पर क्या करते हैं वहां पर? Chirag paswan सांसद है, कितना निरीक्षण किया वहां पर?
हम्म।
जैसा विकास जी ने कहा कि तीन चार लोगों से आप मिल रहे हैं, जैसा पशुपति ने किया तो वही चीज़ आप कर रहे हैं, तो आप ऐसा मत करिए, आप जाइए लोगों से इंटरेक्ट करिए, आप रास्तों को देखिए, आप वहां पर जो चीज़ें घट रही है, क्योंकि आप देखिए कितना ज़्यादा शर्मिंदगी वाली बात होती है कि पूरे देश भर में, दुनिया भर में आप जाने जा रहे हैं, आपको सब सर्वश्रेष्ठ नेता कहा जा रहा है और इ-, अ, बहुत जल्द आपने वो मुकाम हासिल किया, लेकिन आप ही के संसदीय क्षेत्र के लोग आपको, आपका विरोध कर रहे हैं, ये बहुत ही निराशाजनक है।
हम्म। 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 हम्म।
और वहीं बात करें हा-, ये एक वीडियो आपको दिखाने का प्रयास कर रहे हैं हम अपने वीडियो के माध्यम से, वो वीडियो आपको देखिए, वो राघोपुर का वीडियो है।
बिल्कुल बिल्कुल। हम्म।
वहाँ पर मतलब वो वो जगह है जहाँ से यादवों का वो गढ़ है, ठीक है, वहाँ से तेजस्वी को भी प्रॉफिट है और तेजस्वी यादव भी वहाँ बहुत जाने माने जाते हैं और वो भी पथ निर्माण मंत्री रह चुके हैं, उनके अंतर्गत भी वो सारी चीज़ें आई थी, वो डेवलपमेंट कर सकते थे, लेकिन उस जगह को खा गया गया, ठीक है, खा गया गया इसलिए हम कह रहे हैं क्योंकि वहाँ पर तेजस्वी यादव कोई छोटे मोटे नाम तो है नहीं, उनके वो भी तेजस्वी यादव के हाथ में भी वो चीज़ आई थी कि वहाँ पर डेवलप कर सकते थे, विकास कर सकते थे, Chirag paswan के हाथ में भी वो चीज़ आई है, लेकिन अभी तक समझिए कितनी शर्मिंदगी की बात है कि एक पक्का रोड जो मेन रोड है वहाँ पर लोग धान बो रहे हैं।
हम्म। हम्म। बिल्कुल। हम्म। बिल्कुल।
ये इसलिए नहीं कि वो आ, ये पेड़ लगाने का कोई संदेश दे रहे हैं, वो इसलिए कोई सरकार पर सवाल उठा रहे हैं कि भैया मेन रोड पे इतना पानी जम गया, यानी कि ये खेत ही बन चुका है, तो यहाँ पर धान ही बोते हैं, गाड़ी तो चलाएंगे नहीं।
बिल्कुल।
तो ये बहुत शर्मिंदगी की बात है कि वहाँ पर विकास के नाम पर अभी तक सिर्फ धांधली हुई है।
हम्म। हम्म।
हाजीपुर सबसे डेवलप एरियाओं में से एक है, वहाँ पर अगर आप इस तरीके का काम करिएगा तो हमें नहीं लगता है कि रामविलास के बाद कोई ऐसा नाम आएगा जो कि उसको और डेवलप कर सके।
हम्म। हम्म।
रामविलास पासवान ने तो डेवलप किया, लेकिन उसके बाद Chirag paswan और पशुपति पारस ने क्या किया वो तो सामने दिख ही रहा है हमें।
बिल्कुल बिल्कुल। विकास, आपका क्या कहना है जिस तरीके से हाजीपुर का एक जो वीडियो अभी वायरल हो रहा है, क्या कहना है आपका?
देखिए, जो वीडियो निकल कर सामने आए हैं वो वीडियो राघवपुर का है।
हम्म।
राघवपुर तेजस्वी यादव का विधानसभा क्षेत्र है।
बिल्कुल।
तेजस्वी यादव वहां से जीत दर्ज करके हमेशा आते रहे हैं।
हम्म।
उस समय जब वो मंत्री बने थे पथ निर्माण विभाग का, उस समय भी तेजस्वी यादव वहीं के विधायक थे।
हम्म हम्म।
तेजस्वी यादव ने राघवपुर की जनता से दो तीन वादे किए थे, हम यहाँ पर कॉलेज देंगे,
हम्म।
हम्म।
जीरो हो गया कॉलेज, अभी तक नहीं मिला।
हम्म।
हम यहाँ पे पुल देंगे, जो नाव से लोग गंगा नदी में उफान पर उफान पर जाते हैं तो हम पुल देंगे।
क्रॉस करते हैं। हम्म।
ठीक है, पुल का काम चल रहा है, लेकिन कब होगा पता नहीं।
रोड रोड का भी बात किया था।
रोड का बात किया तो रोड के नाम पर आप क्या दिए हैं जनता को? जनता धान रोप कर आपको
हम्म।
दिखा रही है, सामने लाई हुई है।
दिखा रहा है कि आपने क्या दिया है।
हम्म।
ऐसे में हम सिर्फ तेजस्वी यादव पर उंगली नहीं उठा सकते, क्योंकि वहां पे उंगली दोनों पे उठेगा, गठबंधन पर भी उठ रहा है और एनडीए पर भी उठ रहा है, क्योंकि गठबंधन से वहां विधायक है और एनडीए से वहां के सांसद
एनडीए पे, बिल्कुल। हम्म।
सांसद है।
हैं। तो दोनों के खामियाजा आखिरकार राघोपुर की जनता क्यों भुगते भाई?
सांसद हैं। बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल।
जनता ने ठीक है वहां पे विधायक बनाया उनको, लेकिन सांसद तो भाई आपको बनाया है ना, तो जवाबदेही तो आपका भी बनता है।
हम्म। आपका भी बनता है।
आप ये नहीं कह सकते कि हाँ छह विधानसभा वाले में वो मेरा विधानसभा नहीं है क्षेत्र, तो उसका मैं विकास नहीं करूंगा।
हम्म। नहीं करूंगा।
अगर हिम्मत है तो कह के दिखा दीजिए, मत कीजिए वहां के विकास।
बिल्कुल।
दूसरे बार जनता वहां का क्या अपना निर्णय लेगी वो आपको दिखा देगी।
बिल्कुल।
लेकिन हाजीपुर की अगर हम बात करें, प्रॉपर हाजीपुर की अगर हम बात करें विधानसभा की, तो अवधेश सिंह बीजेपी से विधायक हैं, 20 साल से हैं।
हम्म।
उसके बाद भी उन्हें सड़क पर अगर उतरना पड़ रहा है घुटने भर पानी में, तो उनके लिए शर्मिंदा का बात है।
हम्म।
वो खुद उस घुटने भर पानी में डूब कर क्यों नहीं मर जा रहे हैं कि जनता उन्हें 20 साल से मौका दे रही है और वो घुटने भर पानी में जनता को 20 साल से खड़े करके रखे हैं, खुद भी खड़े हैं, तो काहे का विधायक, उसी पानी में जनता को लेके आप भी डूब मरिए और कहानी खत्म कीजिए हाजीपुर का।
बिल्कुल। हम्म। खड़े करके रखे हैं। हम्म। हम्म।
संगीता कुमारी का अब हम जिक्र कर लेते हैं। सभापति हैं, नए नए बने हैं, आ, कुछ समय उनको चाहिए काम करने के लिए।
हम्म।
हालांकि दो साल से सभापति हैं, दो साल में एक आप पूरा नगर निगम का जो विकास होता है नहीं कर सकते, कुछ समय आपको भी चाहिए।
हम्म।
आप काम कर रहे हैं, ठीक है, बहुत अच्छा काम कर रहे हैं, महिला हैं, हर बारिश में आप सड़कों पर उतरते हैं, चाहे कुछ भी होती तो आप सड़कों पर उतर उतरते हैं, लेकिन आपने भी तो वहाँ के जनता से वादा किया था कि ये जो समस्या पानी का है वो हम एक साल में ख़त्म कर लेंगे, लेकिन दो साल हो गया।
बिल्कुल। हम्म। खत्म कर लेंगे, बिल्कुल।
बारिश का मौसम आने से पहले आपने बड़ा बड़ा दावा किया था कि इस बार नहीं डूबेगा हाजीपुर, ले इस बार नहीं डूबेगा हाजीपुर, आपने वादा किया, उसी के 24 घंटे 24 घंटे बाद बारिश होता है, आधे घंटे का बारिश होता है, डूब जाता है हाजीपुर, और आप ही दौड़ रही है बीच सड़क पर, फिर पानी निकालो रे, इन्ने से निकालो उन्ने से निकालो, तो जनता आप लोगों पर कैसे भरोसा करे।
हम्म। और उसी के डूब जाता है। हम्म। हाजीपुर। हम्म। हम्म। कैसे भरोसा करेगी, बिल्कुल।
स्वर्गीय रामविलास पासवान जी को मौका पर मौका दिया, केंद्रीय मंत्री बने, अच्छा काम किए, फिर पशुपति पारस को मौका दिया, चार घर का विकास करके रह गए, टिकट नहीं मिला, हट गए।
हम्म।
चिराग पासवान को मौका दिया, मौका आप लोगों को दे रहा है तो इसका मतलब आपका बबौती हाजीपुर नहीं बन गया है।
हट गया। बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल।
आपको हाजीपुर के लिए काम करना होगा जिस तरीके से रामविलास पासवान जी ने काम किया, और रामविलास पासवान जी के नाम पर पशुपति पारस जीते हैं, रामविलास
काम किया है, बिल्कुल।
चिराग भी जीते हैं।
पासवान जी के ही नाम पर Chirag paswan जीते हैं, तो इसका मतलब आपको काम करके अपने पिता के जैसा दिखाना होगा, नहीं तो आज हम पशुपति पारस की बात कर लेते हैं।
बिल्कुल बिल्कुल। दिखाना होगा तब आपको जनता दोबारा मौका देने वाली है।
गिना दे पशुपति पारस की हाजीपुर के लिए क्या किया है, तो एक काम नहीं गिना पाएंगे अपने पाँच साल के करियर में कि उन्होंने हाजीपुर को क्या दिया।
हम्म। क्या दिया है?
लेकिन वहीं पर Chirag paswan की बात कर ले, ठीक है, अभी अभी जीते हैं, समय चाहिए, जनता को भी समझना होगा कि ठीक है मौका कुछ देना होगा, समय भले ले लीजिए, लेकिन हाथ जोड़ के निवेदन हाजीपुर की जनता आपसे कर रही है कि दूसरी बार जब बारिश हो, यानी कि इस बार तो ठीक है, लेकिन जब दूसरी बार बारिश हो 2025 की जब मानसून आए तो उसमें जनता को सड़क पर उतर के धान रोपना ना पड़े और फिर से हाजीपुर ना डूब जाए, क्योंकि हाजीपुर गंगा नदी के किनारे बसा हुआ क्षेत्र है, थोड़ा सा उफान आता है नदी में, डूब जाता है हाजीपुर।
हम्म। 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 बिल्कुल बिल्कुल। हम्म।
डीएम साहब नदी पे निरीक्षण कर रहे हैं, तमाम लोग निरीक्षण कर रहे हैं, तो भाई वक्त रहते हुए आपको फैसला भी ले लेना चाहिए था ना।
हम्म। लोग फैसला ले लीजिए, बिल्कुल बिल्कुल।
क्या Chirag paswan को पता नहीं है कि हाजीपुर डूब जाता है, हमेशा डूब जाता है?
डूब जाता है, बिल्कुल, उन्हें तो पता ही होगा।
वो तो वो तो कहते हैं कि मैं तो आ, मेरे पिताजी मेरे को उंगली पकड़ के हाजीपुर ला रहे थे, हमेशा से मैं हाजीपुर आता रहा हूँ, तो वो कभी नहीं देखे हाजीपुर की शकल और सूरत क्या होती है बारिश की मौसम की।
हम्म। हम्म। ये स्थिति क्या है, बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल।
तो उनको तो पहले ही एक्शन ले लेना था कि मैं नया नया सांसद बनाऊं, नहीं डूबने दूंगा इस बार हाजीपुर को, कि लोग कहे कि हाँ Chirag paswan जीते तो हाजीपुर को डूबने से बचा लिए।
हम्म। हम्म। बचा लिए हैं, बिल्कुल। नंदन, जिस तरीके से हाजीपुर के विकास के लिए Chirag paswan लगातार बात कर रहे थे कि हाजीपुर का, यहाँ तक कि उन्होंने अ, केला का चिप्स का भी बात किया था कि उसका चिप्स बना करके अ, मैं किसानों को काफी फायदा दिलाऊंगा, लेकिन जिस तरीके से हाजीपुर अभी डूबता हुआ नजर आ रहा है, तो क्या कहना चाहिएगा Chirag paswan को?
देखिए, हमने कहा ना कि हाजीपुर को डेवलप सिर्फ रामविलास पासवान ने किया है।
हम्म।
हाजीपुर को हाजीपुर बनाया रामविलास पासवान ने। रामविलास पासवान के बाद पशुपति पारस ने आए और आकर उन्होंने हाजीपुर को खा लिया, ठीक है, निगल लिया।
हम्म। हम्म। बिल्कुल।
हाजीपुर के लिए उस उस व्यक्ति ने ऐसा कुछ भी नहीं किया कि लोग उन्हें दोबारा से देखना चाहें सांसद के रूप में।
हम्म।
हाजीपुर के लोग अगर आपको चाह रहे हैं, उन, उनके मन में सिर्फ रामविलास पासवान की छवि है कि अगर कि अगर रामविलास पासवान ने हमारे लिए किया था तो अब वो इस दुनिया में नहीं है तो उनके भाई या फिर उनके बेटे हमारे लिए कुछ करें।
हम्म। बिल्कुल बिल्कुल। हम्म।
लेकिन अपने उनके भाई को लोग जिताते हैं, क्या करते हैं समक्ष है उनके बेटे।
हम्म।
चलिए मानते हैं Chirag paswan के पास अभी नए नए बने हैं, एक महीना डेढ़ महीना के करीब समय हुआ है और और अभी एक से डेढ़ महीना में अगर ये हाल हो रहा है तो हम पूरा का पूरा ब्लेम नहीं कर सकते हैं Chirag paswan पर।
हम्म। इनके पास थोड़ी मौका है वापस से। हम्म। बिल्कुल।
लेकिन ये भी कह सकते हैं कि आपको पता था ना कि हाजीपुर का क्षेत्र कैसा है, आपको पहले से पता था ना, तो आप उन वहां पर निरीक्षण करने क्यों नहीं गए, वहां पर आपके उधर से ट्वीट क्यों नहीं आया, आपके मतलब कि लगातार आप सवाल क्यों नहीं उठा रहे हैं कि हाँ हम हाजीपुर पर ध्यान देंगे।
हम्म। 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 हम्म।
आपको बस छह सेकंड लगेंगे बोलने में कि हाँ हम हाजीपुर पर ध्यान देंगे, सारे बातों से पर्दा उठ जाएगा कि हाँ भैया आपको हाजीपुर की चिंता है।
हम्म। हाँ, बिल्कुल बिल्कुल।
लेकिन आप इतने व्यस्त हैं कि आप जहां के सांसद हैं आपको वही जगह नहीं दिख रहा है।
हम्म।
क्या विकास जी ने भी कहा, हमने भी कहा था कि क्या आपको नहीं पता था कि हाजीपुर एक ऐसा क्षेत्र है जो सबसे पहले डूबता है?
हम्म।
आपको वहां के सड़क के बारे में नहीं पता था क्या कि बाढ़ आती है तो सड़कें भी बह जाते हैं?
बिल्कुल, सड़कें भी बह जाती हैं।
आपको ये नहीं पता था क्या कि वहां पर जिस जितनी कमजोर पथ है उतना कमजोर शायद वहां की सिचुएशन कभी रही नहीं होगी, क्योंकि हाजीपुर सबसे डेवलप एरिया भी, भी हम कह रहे हैं, लेकिन वहां पर डेवलप एरिया कब तक रहेगा भैया?
हम्म। हम्म।
एक बार रामविलास ने डेवलप करके वो चले गए तो क्या जिंदगी भर डेवलप थोड़ी रहेगा? आपको उस पर काम करना होगा, आपको लगातार बनाना होगा।
हम्म। बिल्कुल।
और Chirag paswan के हाथ में अभी वो चीज है, उनके हाथ में वो चीज है। केले की फैक्ट्री लगाने से, चिप्स की फैक्ट्री लगाने से भैया सॉल्यूशन नहीं निकलेगा ना।
हम्म।
आप फैक्ट्री लगा दीजिएगा, रोजगार दे दीजिएगा, लेकिन रोजगार जाएंगे तो उसी रोड से होते हुए जाएंगे, वो रोड का क्या करिएगा आप, पथ का क्या करिएगा आप?
बिल्कुल।
तो वहां पर सिर्फ तेजस्वी यादव को ब्लेम करना गलत नहीं होगा कि उनका विधानसभा क्षेत्र है।
हम्म।
हम ये कहेंगे कि उनका विधानसभा क्षेत्र है तो भैया आपका संसदीय क्षेत्र है, तो आपको उस पर ज्यादा ध्यान देना पड़ेगा ना, क्योंकि विधायक काम करेंगे तो आप ही के ये अलाउंस पे काम करेंगे, विधायक काम करेंगे तो आप ही कहने पर अगर आप दुश्मनी निकालिएगा कि विधायक हमारी पार्टी का नहीं है तो इसके इससे हम ज्यादा मतलब नहीं रखेंगे, उसके विधानसभा क्षेत्र पर मतलब नहीं रखेंगे, तो भैया आपके दुश्मनी की वजह से वहां के लोग क्यों भोगे, आपकी पर्सनली दुश्मनी की वजह से जनता क्यों परेशान हो?
वहां से बिल्कुल, आप वहां से जीत हासिल किए हैं। हम्म। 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 बिल्कुल बिल्कुल, जनता क्यों परेशान हो।
तो उस चीजों पर Chirag paswan को ध्यान देना चाहिए। Chirag paswan को गलत नहीं कह रहे हैं हम, यहाँ पर गलत पूरे के पूरे पशुपति पारस को कह रहे हैं कि आपने कार्यकाल पूरा चलाया लेकिन आपने कुछ नहीं किया।
हम्म। बिल्कुल, कुछ नहीं किया।
Chirag paswan का शुरुआत है, ये विकास जी ने कहा कि 2024 है, हम 25 के मानसून तक का इंतजार कर सकते हैं कि अगली बार आपके हाथ में पूरा का पूरा समय आ जाएगा एक साल तक, उस एक साल में आप क्या करते हैं?
हम्म। हाजीपुर है बिल्कुल।
जी हाँ, हम इंतजार करते हैं और देखते हैं कि आने वाले एक साल में आप क्या करते हैं।
हम्म।
अगर आपने कुछ किया यानी कि आप अपने पिता के नक्शे कदम पर चल रहे हैं, और आपने कुछ नहीं किया यानी कि आपको केंद्रीय मंत्री बनने का लोभ हो चुका है और आप नक्शे कदम पर चल रहे हैं अपने चाचा के।
हम्म। बिल्कुल बिल्कुल। आपका क्या कहना है विकास?
देखिए नंदन ने जो कहा उस बात से मैं सहमत हूँ।
हम्म।
हाजीपुर का जिक्र कर लेते हैं तो हाजीपुर में छह विधानसभा है, छह में तीन पर महागठबंधन राज कर रही है, उन पे भी सवाल उठना चाहिए।
हम्म। हम्म।
लालू के दोनों लाल वहीं से विधायक बन के आते हैं हाजीपुर जिले से।
बिल्कुल।
तो आखिरकार वो कर क्या रहे हैं भाई? आप भी पर्यावरण मंत्री रहे, पर्यावरण मंत्री रहते हुए लालू के बड़े लाल भी कुछ कर सकते थे, तो जीरो बाई सन्नाटा पर रह गए।
हम्म। कुछ कर सकते थे, बिल्कुल। हम्म।
उसके बाद एक सीट जो है वो कांग्रेस के खाते में रहती है विधानसभा की, तो वो क्या कर रहे हैं?
हम्म। बिल्कुल।
सवाल उठना लाजमी है।
हम्म।
सवाल उठना है कि आप लोगों को पता है कि जब हमारा हाजीपुर डूबता है तो वक्त रहते हुए आप एक्शन क्यों नहीं ले लेते?
क्यों नहीं ले लेते हैं, बिल्कुल।
आज जो तस्वीर निकलकर सामने आ रही है नालों की, कि नाला आप बारिश में सफाई करवा रहे हैं, डूबने के बाद में सफाई करवा रहे हैं, तो आपको पता नहीं था कि मानसून आने वाला है, हम उससे पहले नाले का सफाई करवा ले कि हाजीपुर ना डूबे, पानी निकासी हो सके।
हम्म। हम्म हम्म। बिल्कुल। हम्म। बिल्कुल।
आज जो वो सड़क धंस रहे हैं, जो पुल पुलिया टूट रहे हैं, आपको पता नहीं था कि नया निर्माण हो रहा है, आ, उससे पहले हम निर्माण खत्म करवा ले, नहीं तो रुकवा दे काम को।
हम्म। बिल्कुल।
तो आज आखिरकार हाजीपुर की जो स्थिति बनी है तो बनाने वाले भी तो आप ही लोग हैं ना।
बिल्कुल। हम्म। आप ही लोग हैं, बिल्कुल।
और जब आप पर सवाल उठे तो आप लोग कहेंगे अरे यार वो ऐसे बोल रहा है, ये तो गलत बोल रहा है, ये तो हद हो गई है भाई।
बिल्कुल। हम्म।
मतलब जनता जीत कर भी भेजे और जनता आपसे ये अपेक्षा भी ना रखे कि आप उन्हें बचा लेंगे, तो जनता आपको क्यों भेजे?
बिल्कुल, जनता उम्मीद लगाती है तभी तो आपको जिताती है।
बिल्कुल वही बात है।
बिल्कुल। तो जैसा कि आपने सुना हाजीपुर की जो अभी हाल है, जो वीडियो के माध्यम से आप देख सकते हैं कि किस तरह से सड़कों पर लोग धान खेती करते हुए नजर आ रहे हैं। बता दें आपको ये वही जगह है जहां से इस बार Chirag paswan जीत हासिल की, यानी कि हाजीपुर से। लेकिन हाजीपुर से जीतने से पहले भी वहां के पशुपति कुमार पारस के हाथ में थी हाजीपुर, लेकिन उन्होंने वहां के लिए कुछ भी नहीं किया। यहाँ तक कि जो बारिश की जो अभी जो चल रही है रोड पे जो पानी जाम हो जा रहा है वो पहले भी होती थी और आज भी हो रही है। लेकिन देखिए, देखना ये दिलचस्प होगा कि वाकई Chirag paswan कितना एक्टिव होते हैं हाजीपुर के लिए, क्या कुछ करते हैं, क्या कुछ सड़कें के लिए करते हैं, ये देखना दिलचस्प होगा। तब तक के लिए धन्यवाद।